Hello you all, this is Mahesh Kumar and I welcome you all once again to your own YouTube channel that is Zenipex Education. पिछले वीडियो में हम स्टडी कर रहे थे narration के बारे में और उसमें भी असर्टिव सेंटेंसेस को स्टडी कर रहे थे। ओके, किस तरह से असर्टिव सेंटेंसेस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदला जाता है ये देख रहे थे हम, और उसमें हम इस सेंटेंस तक, लास्ट सेंटेंस तक आ चुके थे। The police said we have investigated the case minutely. Okay, इसको हम कन्वर्ट कर चुके थे, the police said that they had investigated the case minutely. अब बारी है Sam said Radha danced well, इस सेंटेंस की। ओके, तो देखिए जैसे कि हम पहले कह ही चुके हैं, सबसे पहले आप सैम सेड जो भी सब्जेक्ट है, जो भी रिपोर्टिंग स्पीच है, उसको एज it is रहने दोगे, क्योंकि यहाँ कोई ऑब्जेक्ट नहीं दे रखा, इसलिए यहाँ पे कोई चेंज नहीं होगा। ओके, तो सैम सेड ऐसे ही रहेगा। उसके बाद कनेक्टर that लगा देंगे। ओके, इन्वर्ट ये कॉमा हटा करके उसकी जगह कनेक्टर that लगा देंगे और फिर इन्वर्टेड कॉमा हट जाएगा। और फिर देखेंगे हम कि डायरेक्ट स्पीच का जो सेंटेंस है वो किस टेंस में है। Okay, Radha danced well, verb की सेकेंड फॉर्म है without any helping verb. Okay, तो ये क्लियर हो जाता है कि ये पास्ट इंडेफिनिट है। ओके, सिंपल पास्ट या पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है। और हमें पता है, हमने जो टेबल देखी थी उसमें हमने देखा था कि सिंपल पास्ट या पास्ट इंडेफिनिट को हम बदलते हैं पास्ट परफेक्ट में। ओके, तो राधा का राधा ही रहेगा क्योंकि यहाँ उसके लिए पहले से कोई वर्ड कोई इस्तेमाल नहीं किया गया है, तो इसलिए राधा का राधा रहेगा। सैम सेड that Radha का राधा, डांस्ड के साथ हेड और लग जाएगा। ओके, सेकंड और थर्ड फॉर्म दोनों डांस्ड ही होती है डांस की, तो हेड लग जाएगा पास्ट परफेक्ट में चेंज करने के लिए उसको, और हो जाएगा आपका राधा हैड डांस्ड वेल। देखिए कितना इजी है, Sam said Radha danced well, सिर्फ कुछ ही चेंजेस करने पड़े आपको। पहली चीज तो आपने कॉमा हटा करके उसकी जगह कनेक्टर that लगाया, उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास हटा दिए, और राधा को क्योंकि एक प्रॉपर नाउन है ऑलरेडी तो उसका नाम ऐसे ही रखा राधा। ओके, कैपिटलाइज ही रहेगा फर्स्ट लेटर। ओके, इसके बाद आपने देखा कि पास्ट इंडेफिनिट में टेंस था डायरेक्ट स्पीच का, इसलिए जब आप उसको चेंज करेंगे इनडायरेक्ट में तो पास्ट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा, हैड डांस्ड। ओके, वेल का वेल ही रहेगा because it is just an adjective which is qualifying the word, the verb dance. Okay, next one is Nishtha said, Nishtha said they had given up in the end.
इसको हम जब चेंज करेंगे, Nishtha said as it is रहेगा। Okay, Nishtha said connector that लगा देंगे कॉमा की जगह, और उसके बाद सब्जेक्ट के लिए यहाँ पहले कोई वर्ड इस्तेमाल नहीं किया तो इसलिए दे का दे ही रहेगा। ओके, अगर आप पूरे टेंस को देखेंगे, इस सेंटेंस के टेंस को देखेंगे तो हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म इस्तेमाल की गई है, इसका मतलब यहाँ पे पास्ट परफेक्ट है। ओके, और हमने देखा था कि पास्ट परफेक्ट को हम पास्ट परफेक्ट में ही बदलते हैं, it means there would be no change in the tense of the sentence. Okay, तो Nishtha said that they had given up in the end, as it is हमने लिख दिया। ओके, सिर्फ यहाँ कनेक्टर लगाना पड़ा है। तो आप यहाँ आ, ये कंक्लूड कर सकते हैं इस सेंटेंस से कि अगर हमें कोई भी इस तरह का कोई सेंटेंस आएगा, ओके, इस तरह का कोई भी सेंटेंस अगर आएगा डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करने के लिए, जिसमें कि डायरेक्ट स्पीच जो होगी वो ऑलरेडी पास्ट परफेक्ट में होगी, तो हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ कनेक्टर लगा करके उसको एज it is लिख देना है। Okay, Nishtha said that they had given up in the end. Next one is Rahul said I will have a beautiful car. यहाँ जो डायरेक्ट स्पीच है वो फ्यूचर टेंस में आ गई। Okay, Rahul said I will have a beautiful car, Rahul said as it is रहेगा, कनेक्टर that लगा दिया। Okay, I will have a beautiful car, यहाँ राहुल के लिए ही आई इस्तेमाल किया गया, आई जो है कोई और नहीं बल्कि राहुल है, तो उसको इसीलिए राहुल के लिए प्रोनाउन में चेंज कर देंगे। ओके, अब यहाँ ये भी देखने वाली बात है कि इन प्रोनाउंस को जब चेंज किया जाता है तो किस तरह से किया जाता है। तो आपने देखा कि यहाँ सब्जेक्टिव केस था, I will have a beautiful car, okay, as a subject काम कर रहा था आई यहाँ, तो ही के जब राहुल के लिए हम चेंज करेंगे तो उसको सब्जेक्टिव केस में ही बदलेंगे, यानी एज अ सब्जेक्ट ही काम करेगी वो। और सब्जेक्टिव केस की जो सिंगल सिंगुलर मेल के लिए प्रोनाउन रहती है वो ही रहती है, सिंगुलर फीमेल के लिए शी रहेगी, सिंगुलर मेल के लिए ही रहेगी, और प्लूरल और प्लूरल चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो उनके लिए दे रहेगी। ओके, तो यहाँ पे इसी तरह से ये ही हो गया, राहुल सेड that, आई की जगह ही हो गया। और जैसे कि हमने कहा था कि will shall जो भी आएंगे फ्यूचर टेंस में उनका वुड या शुड हो जाएगा। Okay, as per the subject. Okay, then Rahul said that he would have a beautiful car. Sorry, यहाँ पे विल नहीं होगा, यहाँ पे शैल होगा।
Okay, I shall have a beautiful car, तो इसकी जगह हो जाएगा वुड, because he के साथ वुड लगेगा, आई के साथ शैल लगता है, ओके, लेकिन ही के साथ विल लगता है, तो इसीलिए विल का वुड हो जाएगा। That he would have a beautiful car. बाकी आप देखेंगे कहीं कोई चेंज नहीं हुआ है, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब में चेंज हुआ। ओके, तो बहुत ही सिंपल है, बस चीजों को उलझाना नहीं है, अपने से हमें कुछ उलझाना नहीं है उनको। We are we should not complicate them. Okay, they are so simple and we have to keep them simple. Okay, the captain said we shall work hard, हम कठिन मेहनत करेंगे, हम बहुत हार्ड वर्क करेंगे। The captain said we shall work hard. Okay, the captain said that they would work hard. Okay, the captain said, we plural case की प्रोनाउन थी तो इसलिए प्लूरल केस में जब उसको चेंज करेंगे तो दे हो जाएगा। The captain said that connector आ गया, उसके बाद वी की जगह दे हो गया और शैल की जगह वुड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ दे के अकॉर्डिंग लगाएंगे। ओके, जो चेंज्ड प्रोनाउन होगी उसी के अकॉर्डिंग उसकी हेल्पिंग वर्ब आएगी। They would work hard, जैसे कि यहाँ दे आई की जगह ही हो गया था और इसीलिए ही के साथ वुड आया था। Okay, that they would work hard. चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए थोड़े से डिफरेंट टाइप के सेंटेंसेस हैं और इसमें आपको ऑब्जेक्ट दे रखा है। डिफरेंस ये है कि इसमें ऑब्जेक्ट भी दे रखा है, रिपोर्टिंग स्पीच में आपको ऑब्जेक्ट भी मिलेगा। यहाँ Ravi said to me, okay, I run daily in the morning. तो इनको थोड़े से डिफरेंट वे में हमें चेंज करना है। देखिए सेड टू की जगह टोल्ड आ जाएगा। ओके, सेड टू की जगह टोल्ड आ जाएगा, रवि टोल्ड मी। बाकी जैसे रूल्स थे वो वही रहने हैं। यहां देखिए आप, I run daily in the morning, ये आपका ये आपका कंटिन्यूअस है। Okay, present continuous, present continuous है और इसको जब हम चेंज करेंगे तो ये पास्ट कंटिन्यूअस में चेंज होगा। Okay, Ravi told me that, I की जगह ही आ जाएगा क्योंकि रवि के लिए यहाँ आई आया था तो उसकी जगह ही आ जाएगा। सब्जेक्टिव केस की first singular pronoun, he ran daily in the morning. बाकी देखिए कोई चेंज नहीं हो रहा है, daily in the morning, daily in the morning, सिर्फ वर्ब में चेंज हुआ। नेक्स्ट वन देखिए, Sheila said to Neha birds are flying.
Sheila said to Neha birds are flying. Sheila told Neha, said to की जगह told. Sheila told Neha that birds were flying. Okay, यहां देखिए बर्ड्स are flying, यहां बर्ड्स वर फ्लाइंग, सिर्फ इसको चेंज कर दिया हमने पास्ट कंटिन्यूस में, प्रेजेंट कंटिन्यूस से पास्ट कंटिन्यूस में। फिर से देखिए, the prince said to the minister we have not fought. The prince told the minister, said to की जगह told. The prince told the minister that, we की जगह दे आ गया, प्लूरल प्रोनाउन सब्जेक्टिव केस की। That they have की जगह had. Okay, we have not fought, ये आपका परफेक्ट नेगेटिव था, प्रेजेंट परफेक्ट नेगेटिव, उसको हमने पास्ट परफेक्ट नेगेटिव में चेंज कर दिया, that they had not fought. इसी तरह से the driver said to the man I am not going now. The driver said to the man I am not going now. The driver told the man, said to की जगह told, the man connector that आ गया, I am not going now, I की जगह ही आ गया क्योंकि ड्राइवर के लिए आई यूज हुआ था, तो उसकी जगह फर्स्ट सिंगुलर प्रोनाउन आ जाएगी सब्जेक्टिव केस की। He was not going then, am not की जगह वॉज not singular के साथ। ओके, क्योंकि अगर प्लूरल होता तो वर आता और सिंगुलर है इसलिए वॉज आएगा। Geeta said to the boy I did not do this. Geeta told the boy that she had not done that. I did not, ये आपका पास्ट का नेगेटिव है, ओके, सिंपल पास्ट का नेगेटिव, तो उसको आपने परफेक्ट पास्ट, पास्ट परफेक्ट का नेगेटिव में चेंज कर दिया। Geeta told the boy that she had not done that. इसी तरह से Ram said to Lakshman, Ram said to Lakshman you were not hunting well. Ram told Lakshman, said to की जगह told, Ram told Lakshman you were not hunting, past continuous है। ओके, पास्ट कंटिन्यूस का भी नेगेटिव है, तो इसी का पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का नेगेटिव में चेंज हो जाएगा। Ram told Lakshman that he had not been, he had not been hunting well. Hunting well को हमने सिर्फ डिटो कर दिया है।
Ram told Lakshman that you were not hunting well, past continuous का नेगेटिव, इसको पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का नेगेटिव में चेंज कर दिया। इसी तरह से देखिए, Nida said to Noman, Nida said to Noman you had achieved your goal. Nida told Noman, said to की जगह told, Nida told Noman that, you आया यहां नोमान के लिए, you had achieved your goal, तो आ, नोमान के अकॉर्डिंग you को चेंज करेंगे और उसका ही हो जाएगा, क्योंकि नोमान सिंगुलर है तो इसीलिए ही हो जाएगा। That he, you had achieved your goal, ये पास्ट परफेक्ट है ऑलरेडी, तो पास्ट परफेक्ट का हम पहले ही बता चुके हैं कि पास्ट परफेक्ट को हमें चेंज नहीं करना। He had achieved his goal, तो सिर्फ प्रोनाउन चेंज होगी, बाकी सब ऐसा ही रहेगा, है ना। दोनों जगह प्रोनाउन चेंज हो रही है, योर गोल की जगह हिज गोल हो जाएगा। ये आपकी पजेसिव केस की प्रोनाउन थी योर, तो उसकी जगह वैसे अगर हम जो मॉडर्न ग्रामर है तो मॉडर्न ग्रामर में योर को, योर क्योंकि गोल के साथ यूज हुआ है तो वैसे इसको प्रोनाउन ना कह करके आजकल एडजेक्टिव कहा जाता है। Okay, the washerman said to me I shall clean your clothes as best as I can. The washerman told me, the washer washerman said to की जगह टोल्ड हो गया। The washerman told me that, connector that आ गया। इसके आगे देखिए I shall clean your clothes, थोड़ा लंबा सेंटेंस है लेकिन जैसे मैंने कहा पहले ही मैं कहता हूं सिर्फ सिस्टमेटिकली चलना है आपको। हमने जानबूझकर यहाँ ये इंट्रोड्यूस किया है जिससे कि आप देख सकें कि कुछ चीज़ें जो अपारेंटली टिपिकल लगती हैं, अपारेंटली थोड़ी मुश्किल लगती हैं, वो कितनी ईजी होती हैं। बस हमें बेसिक्स को पकड़े रहना है। The washerman said to me, the washerman told me, इतना कन्वर्ट हो गया। उसके बाद कनेक्टर आपने दैट लगा दिया। अब I shall clean your clothes एक पार्ट है ये, और दूसरा है as best as I can. तो देखिए आई की जगह आई क्योंकि किसके लिए यूज हुआ है, वॉशरमैन के लिए, तो आई की जगह ही हो गया, सिंगुलर है वॉशरमैन तो इसीलिए ही हो जाएगा। ही शैल की जगह वुड हो जाएगा, फ्यूचर का है तो फ्यूचर में आपको सिर्फ शैल और विल को चेंज करना होता है, तो शैल की जगह वुड हो गया। He would clean your किसके लिए आया, your possessive case है मी के लिए, ओके, तो इसलिए माई हो जाएगा। ओके, your की जगह माई हो गया, क्लोज का क्लोज रहेगा। The washerman told me that he would clean my clothes. उसके बाद एज बेस्ट एज था, इसमें कोई चेंज नहीं होना because it is neither a pronoun और अ वर्ब, ना तो ये प्रोनाउन है ना ही वर्ब है। हमें पता है कि यहाँ चेंजेस जो हो रहे हैं या तो प्रोनाउंस में हो रहे हैं या फिर वर्ब्स में हो रहे हैं, बाकी किसी पार्ट में चेंज नहीं हो रहे।
तो एज बेस्ट एज ऐसे ऐसे ही रहेगा, एज it is रहेगा। I can, okay, तो कैन का कुड हो जाएगा सिर्फ। और आई आया है फिर से वॉशरमैन के लिए, तो वॉशरमैन के लिए सब्जेक्टिव केस का है आई, इसलिए उसका ही हो गया, he could, can का could. It's so simple. The washerman told me that he would clean my clothes as best as he could. Next देखिए, Reena said to the boy, you should not waste your time on these things. Reena said to the boy, you should not waste your time on these things. Reena told the boy, Reena told the boy that he should not waste his time on those things. Reena told the boy, said to की जगह तो told हो गया, उसके बाद कनेक्टर that लगा दिया। You should not, you आया है यहाँ बॉय के लिए, इसलिए सिंगुलर बॉय है, यहाँ सिंगुलर है तो इसलिए सिंगुलर केस की प्रोनाउन बन जाएगी आपकी पर्सनल सब्जेक्टिव केस की, सिंगुलर सब्जेक्टिव केस की प्रोनाउन ही। ओके, should में कोई चेंज नहीं होना, शुड का शुड रहेगा, नॉट का नॉट रहेगा, should not, he should not waste. Your की जगह फिर से पजेसिव केस की प्रोनाउन बन जाएगी आपकी, and that is his. Your की जगह हिज हो गया, टाइम का टाइम रहेगा, ऑन those things, these का दोज हो गया। जैसे हमने कहा था डिस्टेंस दिखाने वाली जो प्रोनाउंस हैं उनमें नियरनेस दिखाने वाली प्रोनाउंस को डिस्टेंस दिखाने वाली प्रोनाउंस में चेंज कर दिया जाता है, जैसे कि हमने शुरू में ही लिस्ट भी प्रोवाइड कराई है। Reena told the boy that he should not waste his time on those things. Grandmother said to the said to Monu, the sun rises in the east and sets in the west. यहां पे क्या है कि जो डायरेक्ट स्पीच दे रखी है उसमें एक यूनिवर्सल फैक्ट है। Okay, there is a universal fact in the direct speech of this sentence, so there would be no changes in the tense of the direct speech. Okay, तो जब भी हम जब हम इसको चेंज करेंगे, देखिए कोई यूनिवर्सल फैक्ट हो या कोई हैबिट हो किसी पर्सन की, तो उसमें कोई चेंजेस नहीं होते, उसके टेंस में कोई चेंजेस नहीं होते। तो वैसे ही यहाँ पे grandmother said to Monu, the sun rises in the east and sets in the west. Grandmother told Monu, said to की जगह told Monu that the sun rises in the east and sets in the west.
तो ये आपके इसके साथ ही जो प्रेजेंट टेंस, सॉरी प्रेजेंट नहीं बल्कि हम कहेंगे कि असर्टिव सेंटेंस की जो प्रैक्टिस थी, असर्टिव सेंटेंस को किस तरह से डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज किया जाता है, उसके क्या रूल्स हैं, उसकी प्रैक्टिस से रिलेटेड ये सेकंड वीडियो था और आज ये सेकंड वीडियो आपका कंप्लीट होता है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि हम सीखेंगे किस तरह से इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस को चेंज किया जाता है। कोशिश रहेगी कि एक या दो वीडियो में मैक्सिमम वो भी कवर हो जाए। थोड़ा सा लेंथी है, थोड़ा सा समझना, अच्छी तरह समझना बहुत ज़रूरी है, ओके। लेकिन कोशिश यही रहेगी कि छोटे से छोटा वीडियो बने, क्योंकि प्रैक्टिस तो आप ऑफलाइन भी कर सकते हैं। तो कुछ जो मेन चीज़ें हैं वो बस सिखाने की कोशिश रहेगी। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि हम सीखने जा रहे सीखेंगे आ, किस तरह से जो इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस हैं उनको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज किया जाता है। तो see you in the next video. Till then keep studying, keep learning and keep growing.